नमस्कार दोस्तों, मैं Akshay Ghope, मैं एक एमएफआर हूँ। मैंने डिज़ास्टर मैनेजमेंट और फ़र्स्ट एड का ट्रेनिंग आह्वान कोल्हापुर से लिया है। साथ में डिज़ास्टर मैनेजमेंट क्लब के फाउंडर और director doctor Sudhir Kohchale sir के अंडर भी मैंने फ़र्स्ट एड का ट्रेनिंग लिया है। तो आज इन आने वाले पंद्रह मिनटों में हम snake bite and its first aid इस टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, snake bite and इस फ़र्स्ट एड पे डिस्कशन करना इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि कुछ फिगर्स है। जैसे दुनिया भर में लगभग one lakh to one point three lakh deaths होती है Snake Bite से हर साल, और इन one one to one point three lakhs deaths में लगभग forty five thousand of the death deaths are from India. मतलब लगभग 40 प्रतिशत जो मृत्यु है वह अकेले हमारे भारत देश में होती है। और इनके पीछे जो वजह है, एक तो हम जो अनसाइंटिफिक प्रोसीजर्स अपनाते हैं फ़र्स्ट एड की, या फिर हमारे कुछ इन अप्रोप्रिएट वेज है फ़र्स्ट एड देने के, इन सब चीज़ों की वजह से ये डेथ रेशो इंडिया में इतना ज़्यादा है। तो दोस्तों, यहाँ पे जो फिगर्स है, जैसे लगभग ढाई से तीन हज़ार वर्ल्ड वाइड स्पेसिस है स्नेक्स की डिफरेंट, उनमें से 500 वेनामस स्पेसिस है। यानी परसेंटेज की अगर बात करें तो तीन हज़ार, ढाई से तीन हज़ार में पाँच सौ यानी लगभग ट्वेंटी परसेंट, यानी अगर सौ सांप है तो उसमें के बीस सांप ही वेनामस है यानी जहरीले है, और उनमें के अस्सी सांप जो है वो जहरीले नहीं होगी। और इन 500 जो वेनामस स्पेसीज ऑफ़ स्नेक्स है उनमें से सिर्फ़ 52 यानी 10 परसेंट पॉइजनस स्नेक्स इंडिया में मिलते हैं। और लगभग हर साल 5 मिलियन से भी ज़्यादा इंसिडेंट्स Snake Bite के ऑब्जर्व होते हैं। ये पूरे ये हमारे इंडिया का आंकड़ा है 5 मिलियन, और अगर वर्ल्ड की बात करें तो लगभग 27 मिलियन केसेस पर ईयर। तो ये एनाटॉमी ऑफ़ स्नेक है, आप वीडियो को पॉज करके इसको ऑब्जर्व कर ले सकते हैं कि स्नेक के फैंग्स, आईज, नॉस्ट्रिल्स ऑब्जर्वेबल है। आप वीडियो को पॉज कर ले और इसे ठीक से देख लीजिए, और सारी इंफॉर्मेशन यहीं पे दी हुई है। तो दोस्तों, जैसे मैंने कहा कि 100 में से सिर्फ़ बीस ही सांप ऐसे होते हैं जो पॉइजनस है और 80 सांप, 80 सांप लगभग नॉन पॉइजनस है। तो हम डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे कौन सा सांप पॉइजनस और कौन सा सांप नॉन पॉइजनस है? तो दोस्तों, यहाँ पे हमने कुछ डिफ्रेंशिएट करने के लिए पॉइंट्स रखे हैं। लेफ़्ट साइड में हमने पॉइजनस स्नेक की कैरेक्टरिस्टिक्स रखे हैं और राइट हैंड साइड में नॉन पॉइजनस स्नेक्स के कैरेक्टरिस्टिक्स रखे हैं। तो आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ट्रायंगल शेप्ड हेड होता है पॉइजनस शेप में whereas in non poisonous snake rounded head होता है। और ये प्यूपिल की किस प्रकार की प्यूपिल का शेप होता है, ज़ाहिर सी बात है आप प्यूपिल तो सांप का ऑब्जर्व नहीं करेंगे। तो जो एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है जिससे हम डिफ्रेंशिएट कर सकेंगे वो ए है। अगर आप ऐसे टू फैंग्स यानी दो नुकीले दांतों का निशान अगर देख पाते हैं तो समझ लेना वो सांप पॉइजनस है या फिर सेमी पॉइजनस है। हम सेमी पॉइजनस को कंसिडर नहीं करेंगे, हम दो ही कैटेगरीज रखेंगे, नॉन पॉइजनस एंड पॉइजनस। और अगर इस प्रकार का निशान होता है तो समझ लेना वो सांप नॉन पॉइजनस है। तो एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, इजीली आप पहचान पाओगे अगर भले ही सांप काट ले और सांप चला जाए। यहाँ पे ये चार सांपों के डिफरेंट स्पीसीज है, इनके नाम रखे हैं। ये जो चार स्पीसीज है, एक जो हमने देखा भारत में जो 52 पॉइजनस स्नेक्स पाए जाते हैं आउट ऑफ 500, उन 52 में से कॉमनली फाउंड फोर स्पीसीज ए वाली है जो मैंने जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। बाकी 48 पाई जाती है लेकिन वो किसी स्पेसिफिक एरिया में है या फिर रेयर स्पीसीज है। एक कॉमनली फाउंड स्पीसीज है Indian cobra, common krait, Russell viper, saw scaled viper. और आगे इनके नाजा नाजा ये उनके साइंटिफिक नेम है, बायोलॉजिकल नेम्स है। ये चार स्पीसीज है, Indian cobra, common krait, Russell viper, saw scaled viper. तो ये एक एक सांप की जो हमने चार नाम पढ़े उनकी तस्वीरें है और ये कहाँ पाए जाते हैं और उनका वेनम किस प्रकार का, उनका जहर किस प्रकार का है। एक ये इंडियन कोबरा है, फाउंड इन प्लेन्स, जंगल, ओपन फील्ड, कभी ये कभी कभी घरों में भी दिखता है, जहाँ पे आपके घर के आस, आसपास के परिसर में यानी रिहायशी इलाकों में भी ये सांप दिखता है। इसका जो वेनम है न्यूरोटॉक्सिन है और कार्डियोटॉक्सिन है, यानी इसका टारगेट अपने सेंट्रल नर्वस सिस्टम और हार्ट मसल, हार्ट की जो कार्डियक मसल है उनके ऊपर है। हार्ट फेलियर वगैरह इसके अल्टीमेट परिणाम हो सकते हैं। ये इंडियन कोबरा। अब ये जो सांप है ये कॉमन क्रेट है, इसको हिंदी में कैरत सांप कहते हैं और मराठी में उसको मन्यार कहते हैं। जो पहला इंडियन कोबरा था उसको हम नाग कहते हैं इंडियन कोबरा को। ये कॉमन क्रेट स्नेक है, ये ब्रिक्स पाइल यानी ईंटों के जो ढेर रहते हैं वहाँ पे रैट होल्स कभी कभी घरों में भी दिखते हैं और जहाँ पे ह्यूमिड एनवायरनमेंट हो ऐसी जगहों पे ये सांप ज़्यादातर दिखते हैं। और ये सांप अक्सर रात के समय को एक्टिव होते हैं और दिन में कहीं पे छुपे हुए रहते हैं। इसका भी जो जहर है वो न्यूरोटॉक्सिन है, जैसे कि कोबरा का था। तो इस सांप को आप ऑब्जर्व कर लीजिए, हर एक सांप को आप वीडियो रोक के ऑब्जर्व कर लीजिए, क्योंकि सांप का अपीयरेंस नोट करना स्नेक Snake Bite के बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और फर्दर ट्रीटमेंट में हॉस्पिटल में काफ़ी अहम इस, इसका रोल होता है। तो आप हर एक सांप को प्रॉपरली ऑब्जर्व कर लीजिए। ये जो सांप है Russell viper found in plains grassy और बुशी एरियाज अक्सर ये सांप रिहायशी इलाकों में नहीं दिखाई देता। जहाँ पे घास है या फिर जहाँ पहाड़ी इलाका है, पत्थर है, ऐसी ज़मीन पे दिखता है, खेतों में दिखता है कभी कभार, ऐसा ऐसा है। इसका जो पॉइजन है, ये हीमोटॉक्सिक होता है, यानी आपके ब्लड ये हिमोलिसिस करता है, आपके आरबीसी को तोड़ता है, आपकी ब्लड वेसल्स को पंक्चर करता है, आपका ब्लड लॉस करता है इंटरनल। ये रसल वाइपर, ये वाइपर स्नेक है, ये ये सॉ स्केल्ड वाइपर, ये भी रिहायशी इलाकों में नहीं दिखता, पत, मिट्टी की मिट्टी में मिलता है, रेत में मिलता है, ऐसी जगहों पे मिलता है और इसका भी जहर हीमोटॉक्सिन है जो ब्लड को टारगेट करता है। स्नेक वेनम जो हमने चार सांप कॉमन देख लिए, न्यूरोटॉक्सिक जैसे हमने देखा कोबरा और krait snake attacks nervous system and stop breathing and और haemotoxic all viper viper snakes जो रसल वाइपर और सॉ स्केल्ड वाइपर है causes blood to stop clotting and punctures blood vessel and victim dies from blood loss. जैसे मैंने आपको बताया कि इंटरनल ब्लीडिंग होती है, तो ये दो स्नेक वेनम के टाइप्स है। इससे भी ज़्यादा वेनम टाइप्स होते हैं, लेकिन जो चार सांप कॉमनली मिलते हैं उनके बारे में हम स्पेसिफिक बात कर रहे हैं। तो इफेक्टिव डोज एंड टाइम, ये कुछ सांप है कॉमनली फाउंड। ये पहले तीन तो कोबरा ही है, king cobra, spectacled cobra, manacled cobra. ये कोबरा के टाइप्स है, एरिया स्पेसिफिक होते हैं, जैसे किंग कोबरा साउथ इंडिया में मिलता है, स्पेक्टेकल्ड कोबरा नॉर्थ इंडिया और महाराष्ट्र रीजन में मिलता है, मैंने मैनेकल्ड कोबरा ये जो ईशान्य भारत हम कहते हैं उस एरिया में होता है। ये तीन कोबरा के सांप है, लगभग लगभग उनका डोज सेम है ट्वेल्व टू फिफ्टीन एम जी और टाइम भी, ये टाइम जो है वो लगभग एक अडल्ट ह्यूमन कितनी देर तक जीवित रह सकता है विदाउट ट्रीटमेंट, अगर उसको काम डाउन रखते हैं तो ये टाइमिंग है। फिर बाद में banded krait, common krait, Russell viper. इसमें अगर तुम ऑब्जर्व करेंगे तो कॉमन क्रेट स्नेक जिसका डोज काफ़ी कम है लेकिन टाइम भी उसके साथ काफ़ी कम है, अगर मतलब कम डोज में काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल स्नेक है कॉमन क्रेट, जो क्रेट स्नेक है जो हमने नंबर टू दो पे जिसकी इमेज देखी हो। फिर जो वाइपर स्नेक्स है रसल वाइपर स्पेसिफिकली वो 42 एम जी का डोज है और थ्री डेज यानी काफ़ी धीरे से इसका पॉइजन काम करता है, तो काफ़ी समय मिलता है हमें ट्रीटमेंट के लिए। तो ये कुछ सिम्टम्स है Snake Bite के, जैसे पेयर्ड फैंग मार्क, आपको दो निशान दिखेंगे, स्वेलिंग हो सकती है, पेन हो सकता है, ब्लीडिंग फ्रॉम बाइट, वहाँ से ब्लीडिंग हो सकती है। स्वेलिंग जब <clears throat> न्यूरोटॉक्सिक स्नेक आपको बाइट करता है तो हो सकता है स्वेलिंग ना हो। और क्रेट्स ना, सांप जब आपको बाइट करता है तो हो सकता है इनमें से कुछ भी ना दिखे मतलब पेयर्ड फैंग मार्क भी ना दिखे, क्योंकि क्योंकि काफ़ी छोटे उनके दांत होते हैं तो ये सिम्टम आप क्रेट्स ना, सांप में ऑब्जर्व भी ना कर, नहीं करेंगे। और एक कुछ और कुछ सिम्टम्स है कि क्या क्या हो सकता है। नौशिया, आपको नौशिया की फीलिंग आ सकती है, स्वेलिंग हो सकती है, weakness, temperature change, pain, black and blue discoloration may appear within three to six hours. और ये फ़र्स्ट एड। अब इंपॉर्टेंट चीज़ हमें क्या करना है after snake bite. Life can be saved by timely first aid treatment. तो देख लीजिए ये फ़र्स्ट एड है, ये ट्रीटमेंट है। ट्रीटमेंट आपको हॉस्पिटल से लेनी है। हॉस्पिटल तक हमें पेशेंट के साथ क्या करना है ये इसकी इंफॉर्मेशन है। सबसे पहले calm the patient down to slow down the blood circulation and retard the spread of venom. सबसे पहले हमें उस पेशेंट को काम डाउन करना है, उसे हमें बताना है कि कुछ नहीं होने वाला है, तुम घबराओ मत, हम हॉस्पिटल जाएँगे, तुम्हें कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं होने वाला है, अगर हो सके तो ऐसा ही कहिए जो सांप था ये जहरीला नहीं था और तुम बचने वाले हो। इससे उसका हार्ट रेट नॉर्मल रहेगा और जो पॉइजन है, जो वेनम है, वो जल्दी सर्कुलेट नहीं होगा पूरे बॉडी में। Have the victim lie down with the affected limb lower than the heart. जहाँ कहीं स्नेक बाइट है कोशिश करे आपको करना है कि वो पार्ट, वो बॉडी पार्ट आपको हार्ट लेवल से नीचे रखना है। अक्सर स्नेक बाइट जो है 80 परसेंट ऑफ द केसेस में आपके पैरों पे केसेस ऑब्जर्व की जाती है कि पैरों पे, क्योंकि हम चलते वक्त सावधानी से नहीं चलते, अंधेरे में हो सकता है सांप के ऊपर पैर हमारा गिर जाता है, तो मैक्सिमम केसेस में पैर को ही स्नेक बाइट होता है। फ़र्स्ट एड में और हमें क्या करना है, remove rings, bracelet, boots and other restricting items from the bitten extremity. हमें जो कोई भी हमने ऑर्नामेंट हो, कोई रिंग हो, ब्रेसलेट हो, जो कुछ पहना है उस जगह से वो निकाल लेना है, हमें वो जगह फ्री करनी है। Do not apply ice, हमें आइस नहीं अप्लाई करनी है, और do not give alcohol और अदर ड्रग। खुद के ही इससे विदाउट एनी परमिशन और without any suggestion of medical practitioner हमें खुद से ही कुछ ड्रग नहीं देनी है या अल्कोहल या ऐसी कुछ चीज़ें नहीं कर, क्योंकि ऐसा ऑब्जर्व किया गया है क्योंकि कुछ ट्राइबल एरियाज में अल्कोहल दिया जाता है जो काफ़ी गलत प्रैक्टिस है और इससे ये फेटल भी हो सकती है। मतलब जो जिस विक्टिम की जान हम बचा पा सकते थे वो हम इन ऐसी कुछ हमारे प्रैक्टिसेस की वजह से डेंजर में डालते हैं। और उसके बाद में फ़र्स्ट एड में हमें इमोबिलाइज करना है बिटन लिम्ब। ये जो आप तस्वीर दिख रही है इसे कहते हैं स्प्लिंटिंग। आपको कोई भी वुडन बोर्ड या कोई हार्ड शीट हो उससे बाँध लेना है ताकि उस पर्टिकुलर लिम्ब की कोई मूवमेंट ना हो सकते और वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन ना बढ़े। तो ये स्प्लिंटिंग ये भी एक इम्पोर्टेंट फ़र्स्ट एड का पार्ट है। सबसे फ़र्स्ट एड में do not give incision और attempt to suck the venom ये चीज़ें बताने की ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है क्योंकि पहले जब फ़र्स्ट एड की जो प्रक्रिया थी उसमें ये चीज़ें बताई जाती थी कि आप वहाँ पे कट दीजिए या फिर वहाँ स्प्लिंट यानी कहीं ऊपर रस्सी बाँध लीजिए, कोई कपड़ा बाँध लीजिए तो ये चीज़ें अब आउटडेटेड हो चुकी है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार फ़र्स्ट एड में ये चीज़ें नहीं करनी है क्योंकि हो सकता है इंसिजन देते वक्त हम इतनी इंजुरी कर दे कि जो ब्लड लॉस है उससे आ, हमारी डेथ हो जाए। तो ऐसी चीज़ें अब फ़र्स्ट एड में नहीं की जाती, हमें कुछ नहीं करना, हमें सिंपली वो जो वुंड है जहाँ पे Snake Bite है वो वॉश करना है, पेशेंट को काम डाउन करना है, कोई रिंग हो ब्रेसलेट हो रिमूव करना है, जो कुछ ऑर्नामेंट उन्होंने पहने वो रिमूव करने हैं और वो काम डाउन और मेंटल सपोर्ट हमें करना है। यही फ़र्स्ट एड में आ, हमें करना है। बाकी इंसिजन यानी कट नहीं देना और सक करने की भी कोई कोशिश नहीं करनी। कोबरा और क्रेट बाइट के बारे में the victim may stop breathing हो सकता है कि न्यूरोटॉक्सिक जहर वाले सांपों की वजह से जो ब्रीदिंग रेट है वो काफ़ी कम हो जाता है, लगभग बंद हो जाता है। वहाँ पे आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन हमें देना है माउथ टू माउथ, ये लाइफ सेविंग ट्रिक है। इमित से कुछ सांपों के बारे में जैसे मैंने शुरू में बोला काफ़ी अंधविश्वास है हमारे देश में। आप स्क्रीन वीडियो रुका के देख लीजिए। सांप मतलब मृत्यु, सांपों का जहर मंत्रों से तांत्रिकों से उतारा जाता है, सांप बदला लेते हैं, वो खजानों की रक्षा करते हैं, सांप हिप्नोटाइज करते हैं या फिर बांसुरी जैसे आवाज़ निकालते हैं, मिल्क पीते हैं, नागमणि धारण करते हैं। ये सब चीज़ें मिथ्स है, अंधविश्वास है, सुपरस्टिशंस है। इन सब चीज़ों पे तुम्हें बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। प्रिवेंटिंग the Snake Bites, ऐसा कहा जाता है prevention is always better than cure. तो आपको एक बात की ख्याल रखना है कि हमारे घरों के आसपास हम ज़्यादा केओस ना होने दे, ज़्यादा अड़चन ना होने दे, ईंटों के ढेर, ऐसी हमारे आसपास की जगह साफ रखने की कोशिश करें और मॉइस्ट ना होने दे, ज़्यादातर ड्राई एरिया रखने की कोशिश करें जिससे Snake Bite आपको हो ही ना। ये सब पॉइंट्स आपको धीरे धीरे पढ़ लेने हैं। इसके बाद में क्या करना है, जो हम फर्स्ट एड में बोले, keep the victim calm, immediately have the victim lie flat without moving, immobilize the bitten limb using the splint if possible and position it below the level of heart, get the victim to hospital urgently, lying flat if possible. एक बात ध्यान रख लीजिए कि appropriate antivenom is the only treatment on snake bite, इसके अलावा कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है, तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है। डोंट्स क्या नहीं करना है, do not apply tourniquet और compression bandage, do not cool the area of the bite, do not try to catch the snake, we do not need another victim but take it to the hospital if already already killed, do not give the victim alcoholic drink और एस्पिरिन। ये चीज़ें आपको नहीं करनी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको सब चीज़ें ध्यान से समझ चुकी है। Thank you and be safe.